Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज यानी कि 16 दिसंबर के हमारे Stocks in news हैं Cipla और Punjab National Bank. Cipla ने Clean Max Auriga Power में 33% स्टेक एक्वायर किया है और Punjab National Bank पे RBI ने 1.8 करोड़ की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है। तो ये दोनों ही टॉपिक हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी जानेंगे कि क्या हमें करंट प्राइस पे इन कंपनीज के शेयर लेने चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए Cipla की, तो Cipla एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है और इनके 1500 से ज्यादा प्रोडक्ट हैं जो कि 80 से ज्यादा कंट्रीज में बेचे जाते हैं। तो इनकी अगर प्रेजेंस की बात की जाए तो ये डिफरेंट रीजन्स में, डिफरेंट कंट्रीज में प्रेजेंट है, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, केन्या, मलेशिया वगैरह में। और इनकी अगर थेरेपीज की बात की जाए तो ये जो दवाइयां बनाते हैं वो होती हैं रेस्पिरेटरी से रिलेटेड, अस्थमा से related, COPD, nebulization, HIV, AIDS, cancer. इसके अलावा इनकी जेनेरिक और एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट को भी ये मैन्युफैक्चर करते हैं। तो अब अगर बात की जाए कंपनी में लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो Cipla ने कल यानी कि 15 दिसंबर को अनाउंस किया है कि इन्होंने Clean Max Auriga Power, जो कि एक रिन्यूएबल energy firm है, उसमें 33% स्टेक एक्वायर करने के लिए एक पैक्ट साइन किया है। और जो ये डील है लगभग 6 करोड़ में होगी। और जब ये एक्विजिशन कंप्लीट हो जाएगा तो Clean Max Auriga Power Cipla की एक एसोसिएट कंपनी बन जाएगी। और जो ये इन्वेस्टमेंट की गई है उसका रीजन ये है कि Cipla ने कमिट किया हुआ है कि जो भी दवाइयां मैन्युफैक्चर करने के लिए ये पावर यूज करते हैं उसमें रिन्यूएबल पावर के शेयर को ये एनहांस करेंगे। और कंपनी ने ये बोला है कि जो भी इलेक्ट्रिसिटी लॉस की रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट होती है कैप्टिव यूजर के लिए उसको ये कंप्लाई करेंगे। और अगर अब बात की जाए Clean Max Auriga Power की, तो ये कंपनी सोलर, विंड और जो दूसरे रिन्यूएबल एनर्जी जनरेशन प्लांट होते हैं उनकी प्रोडक्शन, सप्लाई और डिस्ट्रीब्यूशन के बिजनेस में एंगेज है। इसको फरवरी 2019 में इनकॉर्पोरेट किया गया था और इसका जो पर्पस था फॉर्मेशन का वो ये था कि ताकि ये कैप्टिव विंड, सोलर और रिन्यूएबल पावर जनरेशन प्लांट को कर्नाटका में लगाया जा सके। तो अब अगर बात की जाए हमारी सेकंड कंपनी न्यूज यानी कि Punjab National Bank की, तो RBI ने बोला है कि Punjab National Bank पे इन्होंने एक करोड़ अस्सी लाख की एक पेनल्टी लगाई है। इसके अलावा आईसीआईसीआई बैंक पे भी 30 लाख की पेनल्टी लगाई गई है। और पेनल्टी लगाने का कारण है कि रेगुलेटरी जो कंप्लायंसेज हैं उसमें डेफिशिएंसी पाई गई है दोनों ही बैंक में। तो RBI ने जब 2019 के फाइनेंशियल को इन्वेस्टिगेट किया तो उन्होंने पाया कि Punjab National Bank ने अपनी जो बोरोवर कंपनी है वहां पे 30% से ज्यादा जो इनकी पेड अप शेयर कैपिटल है उसको प्लेज किया हुआ था, तो ये नॉन कंप्लायंट है, इसकी वजह से ये पेनल्टी लगाई गई है। और अगर आईसीआईसीआई बैंक की बात की जाए तो आईसीआईसीआई बैंक पे जो मिनिमम बैलेंस के नॉन मेंटेनेंस पे जो चार्जेस लगते हैं उसमें नॉन कंप्लायंस पाई गई है, उसकी वजह से उनके ऊपर पेनल्टी लगाई गई है। तो आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो वो सौ रुपए प्लस एक परसेंटेज चार्ज करते हैं जितना भी गैप होता है मिनिमम एवरेज बैलेंस जो भी रिक्वायर्ड होता है और जो एक्चुअल कस्टमर ने बैलेंस मेंटेन किया होता है, तो ये उसको चार्ज करते हैं। तो RBI ने पाया कि जो भी चार्जेस इन्होंने लगाए हैं कस्टमर्स पे वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट नहीं थे जितना कि शॉर्टफॉल था मिनिमम एवरेज बैलेंस और एक्चुअल बैलेंस मेंटेन्ड में। हालांकि आईसीआईसीआई बैंक ने बोला है कि RBI के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग अब इन्होंने चेंजेस कर लिए हैं और अलाइन कर लिया है, जो भी अब चार्जेस लगेंगे वो एज पर RBI गाइडेंस लगेंगे। तो अब अगर बात की जाए कि क्या करंट प्राइस पे हमें Punjab National Bank का शेयर लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो इन्होंने तीन साल में 45% की नेगेटिव रिटर्न दी है, एक साल में इनकी 2% के आसपास की नेगेटिव रिटर्न है और पिछले एक महीने में भी इनका शेयर लगभग साढ़े चार परसेंट तक गिरा है। तो ओवरऑल इन्होंने अपने जो इन्वेस्टर्स हैं, शेयर होल्डर्स हैं, उनको काफी ज्यादा डिसअपॉइंट किया है। और अगर Ticker Tape के Predictive एनालिसिस को देखें तो वो इसका एवरेज प्राइस 40.53 बताते हैं, हायर साइड पे 60.8 और लोअर साइड पे 22.2। जो कल की क्लोजिंग हुई है वो 39.75 पे हुई है, तो हम ये बोल सकते हैं कि अभी अपने एवरेज प्राइस के आसपास इनका शेयर अवेलेबल है। और अगर इनके फंडामेंटल्स और पीयर्स एनालिसिस को देखें तो ये एक मिड कैप कंपनी है, 44,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। अब इनका शेयर क्योंकि पिछले एक साल से चला नहीं है तो इनका जो प्राइस टू अर्निंग और प्राइस टू बुक रेशियो है वो काफी अट्रैक्टिव हो चुका है। हालांकि रिटर्न ऑन इक्विटी इनकी लो साइड पे है और इन्होंने पिछले एक साल से बिल्कुल भी शेयर ने इनके परफॉर्म नहीं किया है। तो अब अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन पूछी जाए तो मुझे जो पब्लिक सेक्टर में SBI बेस्ट लगता है कि अगर आप पब्लिक सेक्टर बैंक में रहना चाहते हैं तो आप लीडर के साथ रहिए, लेकिन अगर आपको दूसरे बैंकों पे भी भरोसा है, आप सेकंड टीयर बैंक्स में भी रहना चाहते हैं तो उस केस में Bank of Baroda, Canara Bank या PNB भी कंसीडर किया जा सकता है। तो अब अगर हम वापस Cipla पे आए और ये बात करें कि क्या इसका शेयर हमें करंट प्राइस पे लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर हम पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो उन्होंने 72% की तीन साल में रिटर्न दी है, जो कि अच्छी कही जा सकती है। हालांकि पिछले एक साल में इनकी 14.5% की मॉडरेट रिटर्न्स रही हैं, क्योंकि इस टाइम पे निफ्टी 50 ने काफी अच्छा परफॉर्म किया है और पिछले तीन महीने से तो इनके शेयर ने काफी निराश किया है, लगभग 6% के आसपास गिरा है। और अगर हम ब्रोकरेज हाउस रिपोर्ट्स की बात करें तो एमके ग्लोबल ने इसी वीक में एक रिपोर्ट पब्लिश की है और उन्होंने इसका टारगेट 1140 दिया है और Ticker Tape के Predictive एनालिसिस के हिसाब से भी इसका एवरेज प्राइस 1105 आता है, हायर साइड पे 1244 और लोअर साइड पे 908। तो हम ये बोल सकते हैं जो कि कल की क्लोजिंग हुई है 896 के आसपास, तो यानी कि अपने लोएस्ट टारगेट प्राइस से भी नीचे पे अवेलेबल है, यानी कि इसकी प्राइसिंग बहुत ही अट्रैक्टिव है।
और अगर हम इसके फंडामेंटल और पीयर्स एनालिसिस को देखें तो एक लार्ज कैप कंपनी है, 72,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और अगर पी रेशो और पीबी रेशो देखा जाए यानी कि वैल्यूएशन को देखा जाए तो इनका दूसरी फार्मा कंपनीज के मुकाबले बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है। तो Cipla और Sun Pharma दोनों का ही वैल्यूएशन बहुत ही अट्रैक्टिव है। लेकिन अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की बात की जाए तो Cipla की रिटर्न ऑन इक्विटी 13% के आसपास है, वहीं Sun Pharma की 6.5% के आसपास। और पिछले एक साल से इनका शेयर कोई खास नहीं चला है और अदरवाइज लो डेट कंपनी है, प्रॉफिटेबल कंपनी है। तो अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन पूछी जाए तो मुझे लगता है कि मुझे तो ये शेयर बहुत ही पसंद है और मैंने अपनी जो दिवाली की 18 पिक्स दी थी उसमें भी ये इंक्लूडेड था। तो मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में ये बहुत ही अच्छी रिटर्न दे सकता है, यहाँ से लगभग 20 से 40% की रिटर्न एक साल के अंदर दे सकता है। तो अगर आपको इस सेक्टर में बिलीव है तो आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए निवेश कर सकते हैं। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज थे वो मेरे पर्सनल थे। अगर आप किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की एडवाइस पे और अपनी फर्दर रिसर्च के बेसिस पे ही कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.